हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप लोग? होप आप अच्छे होंगे। तो आज हम लोग एक Resolume की और क्लास लेकर आए हैं आपके सामने, तो जिसके अंदर हम लोग कुछ Resolume के अंदर जब भी हम लोग Resolume यूज़ करते हैं तो बहुत सी हमें चैलेंजिंग जो है देखने को, फेस करने को मिलती है। तो उसमें से एक जो है स्लाइस ट्रांसफॉर्म भी है, जिसके बारे में हम लोग थोड़ा सा डीपली देखेंगे आज की वीडियोस के अंदर। तो वीडियो जो है थोड़ा सा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा ध्यान से देखें और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करके जाएं। तो चलिए बिना किसी देरी के हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आ गया हूँ आपका Resolume की होम स्क्रीन के ऊपर। तो यहाँ पर मैं आउटपुट में जाकर कुछ स्लाइस अरेंज कर लेते हूँ। वैसे तो इसके अंदर ऑलरेडी बना हुआ है, लेकिन हम लोग फिर जो है बना लेते हैं। तो कुछ स्लाइसें बनाते हैं लक लाइक दिस और डुप्लीकेट, डुप्लीकेट, इसको मैं सेंटर बनाता हूँ और यहाँ से मैं इसको डुप्लीकेट कर लेता हूँ कुछ इस तरह से। और इन सबको जो है शिफ्ट के साथ प्रेस करेंगे एंड आउटपुट में जाकर जो है मैच आउटपुट शेप्स में कर देंगे। तो चैलेंजिंग बेसिकली क्या होता है कि जैसे हम लोग कुछ कॉर्पोरेट शो करते हैं तो हमें दिक्कत आती है कि कभी भी कहीं पर भी कुछ भी हमें प्ले करने के लिए बोल दिया जाता है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है, जैसे मान लीजिए अगर मैं बोलूँ कि सेंटर के अंदर लाइव फीड करना है, लेफ्ट राइट के अंदर आपको कुछ लोगो या कुछ और प्ले करना है, तो उसके लिए करना क्या होता है कि हमें स्लाइसें बनानी पड़ती है, इनपुट सिलेक्शंस वगैरह करना पड़ता है। तो ये सब झंझट अपने को करना नहीं पड़ेगा। तो सिंपल तरीके से हम लोग यहीं से जो है सारा का सारा लेआउट हम लोग बना सकते हैं। तो कैसे बनाएंगे, तो सबसे पहले मैं एक लेयर सेलेक्ट कर लेता हूँ, कोई भी है, चाहे लेयर वन हो या टू हो, ठीक है। इन दो लेयर्स को हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं। तो इस लेयर को मैं रीनेम दे देता हूँ, जो है आपका रीनेम करके जो है साइड विंग्स बोल देते हैं हम लोग, उसको करते हैं साइड विंग, ठीक है। यहाँ मैंने साइड विंग्स दिए। यहाँ जो ये इसकी जो लेयर है इसको मैं क्या बोलता हूँ, इसको मैं कर देता हूँ सेंटर, रीनेम करके इसको मैं सेंटर कर देता हूँ। तो हमने अलग-अलग यहाँ पर जो है दो लेयर्स बना ली है, जिसके अंदर हम लोग क्या कहते हैं, एक तो सेंटर है, दूसरा हमारा साइड विंग्स है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम लोग कंटेंट को डिवाइड कर सकते हैं। कैसे डिवाइड कर सकते हैं, जैसे कि मान लीजिए आपके पास अब कुछ साइड के लिए प्ले करना है, जैसे यहाँ फाइल में जाता हूँ और फाइल से मैं कुछ भी कंटेंट प्ले करता हूँ, यहाँ से मैं ये तो अब यहाँ पर आप चेक कर सकते हो लेफ्ट एंड राइट एंड सभी के अंदर हमारा ये जो कंटेंट प्ले हो रहा है, ठीक है। लेकिन मैं क्या करता हूँ, यहाँ से सिंपल एक काम करता हूँ, जो स्लाइस है मेरी इनपुट है, अगर आपके पास ये स्लाइस यहाँ शो नहीं कर रही है तो सिंपल आप यहाँ व्यू में जाएं और यहाँ से आपको शो स्लाइस जो है ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ से आप चेक कर सकते हैं, इसको क्लिक कर दें तो आपके पास यहाँ शो हो जाएगी। तो सिंपली आपने ड्रैग कर देना है इसके ऊपर, स्क्रीन वन को जो है मैं इस साइड वाले विंग्स के ऊपर डाल देता हूँ, ठीक है। साइड विंग्स यहाँ पर आ गया आपके पास में। तो यहाँ से आप जिस स्लाइस के ऊपर चाहते हो कि ये साइड विंग्स के ऊपर ही काम करे, तो साइड विंग्स का मतलब पहले तो हमने एक छोटा सा ये कर दिया कि यहाँ से हम लोग जब आउटपुट में जाते हैं तो यहाँ पर हम लोग एडवांस सेटिंग में जब भी इसको बनाते हैं तो स्लाइस के इनका रीनेम कर लेते हैं, ठीक है। तो रीनेम करने से जैसे हमें थोड़ा सा वो रहेगा कि अब मैं इसको लेफ्ट सॉरी लेफ्ट वन, ठीक है, मैंने लेफ्ट वन कर दिया। नंबर दो स्लाइस को मैंने क्या कर दिया, R I G S T right wings कर दो या कुछ भी कर दो, ठीक है। तो आपको इसको रीनेम जरूर करके रखना है। स्लाइस जो थ्री है वो इसका इसका हम लोग करते हैं सेंटर, ओके। और स्लाइस नंबर फोर को जो है हम लोग करते हैं बूथ, ओके डन, ठीक है। तो हम लोग ने ये चारों को चारों को सेव करके रख लिए इस टाइप से। यहाँ पर भी हमारे पास वही चीजें आ जाती है, बेसिकली हमने रीनेम जरूरी होता है। तो मान लीजिए मुझे ये क्या विंग्स जो है साइड के अंदर नहीं चाहिए, कहाँ पर चाहिए। पहले तो आप यहाँ पर एक चीज और चेक करेंगे, यहाँ पर आपके पास मेन स्केलिंग आती है, फिल्म आती है और यहाँ पर स्ट्रेच फिट वगैरह सब कुछ आता है। तो कोशिश ये करें कि आप इसको मास्किंग पे रखें। मास्किंग पे क्या होता है, मास्किंग के ऊपर आपका जो है पूरा का पूरा विजुअल सभी के ऊपर आता है या पूरी की पिक्चर एक ही बन जाती है। तो अगर आप मास्किंग के ऊपर रखेंगे तो आप पूरी पिक्चर ले पाएंगे, और अगर आप नहीं रखना चाहते तो आप फिल के ऊपर रख सकते हैं या आप रख सकते हैं स्ट्रेच के ऊपर। स्ट्रेच के ऊपर क्या होता है कि हर एंगल के ऊपर जो है आपकी सेम वीडियोज है जो है आपको मिलने वाली है। चलिए यहाँ पर तो फिलहाल के लिए मैं क्या करता हूँ, इसको मास्क मोड पे रख लेते हैं। अब मुझे ये विजुअल्स जो है या आपका आ, कोई भी डाटा है अगर आपने रखना है, अगर आप मान लीजिए आपका कंटेंट है, आप चाहते हो कुछ किसी स्पॉन्सर है, लोगो वगैरह या कुछ भी प्ले करना चाहते हो, तो आप उसको साइड विंग्स पे अगर प्ले करना चाहते हो तो एक नंबर स्लाइस के ऊपर ही उसको प्लेसिंग करेंगे, आप एक नंबर स्लाइस के ऊपर ही रखेंगे। तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, इन सबको मैं बंद कर देता हूँ। जैसे राइट विंग्स है और सेंटर को बंद कर देते हैं, तो सेंटर यहाँ से ऑफ हो गया, और ये जो है बूथ है, बूथ को भी मैं बंद कर दूँ। अब आपके पास में लेफ्ट और राइट विंग्स ही यहाँ पर वर्क करेंगे, ठीक है जी। और अगर आप इन चाहते हो कि इनके ऊपर भी पूरा पूरा आए, क्योंकि देखिए जब आप कोई प्ले करते हो, कोई लोगो वगैरह प्ले करते हो, स्पॉन्सर के लोगो वगैरह होते हैं तो प्ले करते हैं, तो हम लोग उनको क्या करते हैं, पूरा पूरा चाहिए हमें होता है उसके अंदर, तो फिर उसके अंदर आप स्ट्रेच मोड के ऊपर लेकर आओगे तो स्ट्रेच मोड से क्या होगा, आप जो है दोनों के ऊपर डिफरेंट डिफरेंट जो है वो प्ले कर सकते हो। सेकंड ये हो गया। अब सेम काम हम लोग सेंटर के अंदर भी करते हैं। अगर मुझे जो सेंटर के अंदर कंटेंट प्ले करने हैं, कोई भी सेंटर में कंटेंट हो जो मैं यहाँ से प्ले करने वाला हूँ, मान लीजिए मैंने ये कंटेंट सेंटर के अंदर प्ले करना है और सिंपली क्या करूंगा मैं, ये स्लाइस को जो उठाकर जो है आपका सेंटर के ऊपर भी ड्रॉ कर दूंगा। तो जैसे सेंटर के ऊपर मैंने ड्रॉ किया तो यहाँ पर मेरे पास यहाँ ये स्लाइसें आ जाएंगी लाइक दिस. और इसका भी मुझे किस पे चाहिए, सिर्फ सेंटर पे चाहिए, तो मैं राइट विंग्स और लेफ्ट वाला विंग्स ये दोनों क्या करूंगा, यहाँ से ऑफ कर दूंगा, ठीक है। तो ओनली क्या रखूंगा मैं, अपना ये सेंटर पे रखूंगा, या अगर मैं चाहता हूं कि मैं इसको बूथ के ऊपर भी रखूं तो बूथ के ऊपर भी रख सकता हूं। अगर नहीं चाहता कि मैं मेरा व्यू सिर्फ सेंटर में आए तो मेरा सेंटर पे आएगा। आप इस लेयर के ऊपर जितने भी आप कंटेंट डालोगे, कोई भी आप विजुअल्स डालोगे, कोई भी आप वीडियोस डालोगे, कुछ भी प्ले करोगे, देन आपका क्या आएगा, यहाँ पर आपको जो है सिर्फ इस सेंटर पे प्ले होगा और ये लेफ्ट और राइट के ऊपर जो है प्ले होगा। अब तीसरे नंबर पे आप एक और काम कर लीजिए, सेंटर थर्ड नंबर लेयर जो है, तो अगर अगर आप चाहते हो कि कुछ ऐसा कंटेंट भी है कि मैं अपने पूरे सारी की सभी सभी स्लाइस के ऊपर प्ले करना चाहता हूं, तो देन आप इसी के ऊपर भी यही काम करें। आप कोई भी कंटेंट लें जो इसके ऊपर या इसके ऊपर ये जो है इसको आप भी रीनेम करके कुछ भी इसके ऊपर लिख सकते हैं। तो अब क्या करेंगे, अगर आप चाहते हो कि इसके ऊपर कम कंप्लीट वही आए, ये कंप्लीट आए, तो आप इसके ऊपर भी आप स्लाइसें से नंबर थ्री के ऊपर जा सकते हैं और आपका कंटेंट जिस टाइप से आपको चाहिए उस टाइप से आएगा। अगर आपका कंटेंट अभी की मैं बात करूं, अगर फिल मोड में है तो आपका फिल मोड पे आएगा, और अगर आपका जो है मास्क मोड पे है तो ये देखिए मास्किंग मोड पे आएगा। तो इस टाइप से जो है आप जो स्क्रीन की ये जो स्लाइसें हैं इनको यूज करके ट्रांसफॉर्म करके जो है अपना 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 कंटेंट प्रॉपर तरीके से प्ले कर सकते हो। आप चाहते हो कि सेंटर के अंदर मेरा वीडियो चले या कुछ और प्ले हो, देन आप जो है सेंटर पे जितने भी आपके कंटेंट डलेंगे, जितने वीडियोस डलेंगे, तो क्या आपका सिर्फ सेंटर के ऊपर ही वो प्ले होंगे। तो यहाँ पर अपनी जितनी आप चाहे अपने अकॉर्डिंग जो है स्लाइसें बनाकर आप तीन चार पाँच छह स्लाइसें बना के आप उन पे अलग अलग व्यू दे सकते हैं कि इस लेयर के ऊपर मैं अगर कुछ प्ले करूंगा तो ये मेरा कंटेंट आएगा और इस लेयर के ऊपर प्ले करूंगा तो वो आएगा। तो होप आपको जो ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और अगर वीडियो अच्छा लगा है, इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेटिव लगा है, तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। जो चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाएं। तो मिलते हैं इसी कुछ नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।